Hello guys, welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं फटाफट से बनने वाली राखियाँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने ये स्टोन लिया है ग्रीन वाला, ये बनी हुई बूटी होती है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप कोई भी स्टोन के चारों ओर ये राइन चेन चिपका दीजिए या मोती चेन चिपका दीजिए और ये बना लीजिए। और इसके दोनों तरफ मैं चिपकाऊंगी तीन तीन ये ट्रायंगल वाले कुंदन। और अब चिपकाऊंगी दो लीफ शेप के और एक टीयर ड्रॉप कुंदन। एक्चुअली ये ट्रांसपेरेंट शीट है तो लाइट का बहुत रिफ्लेक्शन आ रहा है, तो इसको प्लीज़ थोड़ा इग्नोर कर दीजिएगा। और अब इस तरफ भी चिपका लूँगी, इसको थोड़ा एडजस्ट कर दीजिए। अब इस तरफ भी चिपका के इसको सूखने के लिए छोड़ दूँगी। तो ये पहली बूटी तैयार हो गई। अब दूसरे में हमने फिर ये वाला लिया है जो ये ग्रीन स्टोन और राइन चेन लगा हुआ बूटी आती है वो, और उसके चारों ओर हम चिपकाएंगे डोरी। तो ये डोरी देखिए, ये रेड कलर की डोरी है। इसके एंड में भी आप फेविकॉल लगा के ना इसको अच्छे से हाथ से कर दीजिएगा, तो उससे ये इसकी सिरा जो है वो खुलेगा नहीं। और इसका ये एक सिरा जहाँ से स्टार्ट करेंगे उसको टूथपिक से इस बूटी के थोड़ा सा नीचे ऐसे कर दीजिएगा और इसको डबल राउंड करेंगे, अच्छे से फेविकॉल लगाएंगे और जहाँ से स्टार्ट किया है एंड वहीं पे होगा, ताकि वो दो राउंड लगे कंप्लीट। और फिर नाप के डोरी कट करेंगे और कट करेंगे तो उसके सिरे पे भी फेविकॉल लगा देंगे और उसको चिप थोड़ा सा ना यहाँ पे इसके अंदर ऐसे इंसर्ट कर देंगे टूथपिक से, तो इससे इसका ये ओपन एंड दिखेगा नहीं। अब ये जो लीफ शेप कुंदन है उसको टेढ़ा टेढ़ा चिपका देंगे चारों ओर। इससे ये बहुत सुंदर लगता है टेढ़ा चिपकाने से, और ये लीफ इसकी जो ये स्टोन्स हैं ये भी बहुत कम लगते हैं, नहीं तो अगर आप सीधा सीधा चिपकाएंगे तो उतनी सुंदर नहीं लगेगा। तो देखिए अब चलते हैं अगले आइडिया की तरफ, उसे सूखने के लिए छोड़ देते हैं। इसके लिए हमने लिया है ये स्क्वायर कुंदन और स्क्वायर कुंदन के चारों ओर हम लगाएंगे बॉल चेन। तो ये मैंने ली है वॉयलेट कलर की बॉल चेन, इसको चिपका देंगे और अब इसके चारों ओर गोल्डन बॉल चेन भी चिपका देंगे। उसके बाद इसके चारों ओर फेविकॉल लगा के हम चिपकाएंगे दोनों एंड पे, दोनों अपोजिट एंड पे ये एस शेप का कुंदन, ये ब्लू कलर का एस शेप का कुंदन लिया है मैंने। और उसके बाद इसके चारों ओर चिपका देंगे ये नॉर्मल जो कुंदन स्टोन्स आते हैं वो।
आप इसकी जगह मोती भी चिपका सकते हैं, मतलब जो भी आपके पास अवेलेबल सामान है आप उससे बना सकते हैं। और इस एंड पे भी, अपोजिट एंड पे भी ये तीन एस शेप वाले कुंदन चिपका देंगे तो ये बूटी तैयार हो जाएगी। तो इसे सूखने के लिए छोड़ देंगे और फिर हम अगले आइडिया की तरफ चलते हैं। तो इसके लिए लिया है मैंने ये एक लाल कपड़ा चिपका लिया है हार्ड पेपर पे और इसमें बॉल चेन से लिखा है मैंने ब्रो। तो देखिए इसके लिए सबसे पहले ध्यान ये रखना है कि अगर आप बॉल चेन से बनाएंगे ना तो ये बॉल चेन बहुत ज़्यादा नहीं मुड़ती है, तो आप बहुत छोटा बी नहीं लिख सकते हैं। आपको पहले इसको मोड़ के देख लेना है, जितना जितना ये मुड़ सकता है उसी हिसाब से आपको बनाना है। मैं आगे इसमें कैसे डोरी लगाना है सब दिखाऊंगी। अब ये सूखने के लिए छोड़ दिया और आपको डिज़ाइंस दिखा रही हूँ, तो इस वीडियो पे एंड तक बने रहिएगा। इसकी जो ये बूटियाँ हैं ना, ये आप आफ्टर राखी भी यूज़ कर सकते हैं किसी भी चीज़ में, as a decorative purpose, तिलक स्टिक के लिए, पैकिंग के लिए, तो ये बहुत सुंदर लगेंगे। अब इसके चारों ओर हमने राइन चेन चिपका दी है और इसके दोनों ओर एक एक गोल कुंदन दे दिया है दोनों साइड में, और कुंदन के बगल में एक एक एस शेप का ग्रीन कुंदन दिया है। इस साइड भी सेम कर देना है और बीच में एक कुंदन दे के हमें लीफ शेप कुंदन दे देना है और इसका हाफ फ्लावर हमें बना देना है। बस ये तैयार हो गई हमारी दूसरी बोटी। और फिर इसकी हम सूख जाने पे कर देंगे कटिंग। अब अगले आइडिया पे चलते हैं। इसके लिए मैंने फिर ये वाला स्टोन लिया है और इसके चारों ओर मैंने डोरी चिपकाई है। इस डोरी का खाली एक ही राउंड चिपकाया है और अब इसके चारों ओर हम चिपका देंगे ये गोल वाले कुंदन। अब गोल वाले कुंदन के चारों ओर हम चिपकाएंगे लीफ शेप के कुंदन जिगजैग, ऐसा चारों ओर चिपका देंगे। और प्लीज़ थोड़े से आवाज़ आ रही है उसको इग्नोर कर दीजिएगा क्योंकि बगल में काम चल रहा है तो थोड़ी सी आवाज़ आ रही है। और उसके बाद ये ग्रीन कलर का ये मोती जो है वो इसके बीच बीच में देते जाएंगे, जो इनर साइड में भी देंगे। और उसके लिए हम टूथपिक से फेविकॉल लगाएंगे और सूखने के लिए छोड़ देंगे। अब अगले आइडिया की तरफ चलते हैं। इसके लिए हमने लिया है ये गोल कुंदन, इसके चारों ओर चिपकाई है राइन चेन। ये ऐसे ही मैं हाथ से तोड़ लेती हूँ क्योंकि इजीली टूट जाती है नाप के।
आप इसके दोनों साइड तीन तीन कुंदन और बीच में दो एस शेप के ये पिंक स्टोन्स दे दिए हैं मैंने। सेम ऐसा प्रोसेस फिर रिपीट करना है। इसके ऑपोजिट एंड पे भी एस शेप का कुंदन देना है और तीन स्टोन देना है। देखिए ऐसे ये बन गया और इसकी कटिंग कर दी है। अब हम दूसरे आइडिया पे चलते हैं। इसके लिए मैंने क्या किया है, पेपर पे ये गोटा चिपका के कैरी शेप में राइन चेन चिपका दिया है। उसके अंदर ये ग्रीन कलर की डोरी लगा दी है, यहाँ एक रेड कलर के मोती लगा दिया और अंदर एक लंबा वाइट मोती लगा दिया और बस इसको भी सूखने के लिए रख देंगे। और ये थोड़ा सा इसको एडजस्ट करना हो तो टूथपिक से कर लीजिएगा और सूखने के लिए छोड़ दीजिएगा। उसके बाद हम ये वाला स्टोन फिर से मैंने लिया है। आपके पास ये स्टोन नहीं हो तो कोई भी आप नॉर्मल गोल कुंदन लेके इसके चारों ओर राइन चिप चिपका दीजिएगा। अब हम इसमें एकदम सिंपल डिज़ाइन करेंगे। ये जो टीयर ड्रॉप वाला कुंदन होता है उसको ऐसे एक दूसरे से सटा के चिपकाते जाएंगे और ये एक छोटी सी बूटी प्यारी सी तैयार हो जाएगी। एकदम वन मिनट से भी कम का diy है ये और बहुत सुंदर राखी लगेगी इसमें। अब चलिए अगले आइडिया की तरफ चलते हैं। तो इसमें हम मैंने क्या किया है, ये चार गोल कुंदन लाइन से लगा दिए हैं और इसके चारों ओर ये एस शेप के ऑरेंज कुंदन लगाए हैं। देखिए बिल्कुल लंबा लंबा सटा के ऐसे लगा देना है। और जो अगला लगाएंगे, यदि आपको लग रहा है जगह कम है, आपको आइडिया नहीं आया, तो अभी आप देखिएगा ये ऐसे फेविकॉल लगाया और अगर आपको जगह कम लग रही है तो हल्का सा आप इससे सेट भी कर सकते हैं, क्योंकि अभी तुरंत चिपकाया है तो ये हो जाएगा। एक बार सूखने के बाद ये एडजस्ट नहीं होता है। तो इसको हैंड टू हैंड ये वाला चारों तरफ भी चिपका दीजिएगा, फिर सूखने पे कटिंग हो जाएगी इसकी। देखिए ऐसे। अब अगले आइडिया की तरफ चलते हैं। इसके लिए मैंने लिया है गोल कुंदन, उसके चारों ओर टीयर ड्रॉप कुंदन इस तरह से चिपकाया है। पॉइंटेड एंड जो है वो आउटवर्ड डायरेक्शन में होगा और इनके बीच बीच में बस खाली मैंने एक एक मोती दे दिया है।
और चारों ओर राइन चेन दे देंगे। राइन चेन बाद में इसलिए देते हैं क्योंकि हमें पहले अगर राइन चेन दे देंगे और बीच में करेंगे तो आइडिया नहीं आएगा कि कितनी जगह छोड़नी है, कितना बड़ा सर्कल बनाना है, तो बाद में देंगे। और देखिए ऐसे हाथ से तोड़ लेते हैं, एकदम आराम से हो जाता है। और ये बन गई हमारी दूसरी बूटी। अब देखिए हम सब में डोरी लगा के डोरी में मोती पिरो देंगे और इस तरह से बूटी को चिपका के ऐसे सेंटर पे, ये एंकर का धागा है, डबल किया है मैंने और डबल में ये मोती पिरो के सेंटर पे ये चिपका के और इसके पीछे ऐसे ये पेपर चिपका देंगे तो ये एकदम फिक्स हो जाएगा। अब देखिए इस डोरी जहाँ मोती को इसको अच्छे से एडजस्ट करके यहाँ पे हमें एक नॉट भी लगा लेना है ताकि मोती इधर उधर भागे नहीं, और ऐसा हमें दोनों साइड करना है। इस नॉट को एकदम अच्छे से एडजस्ट करके मोती से सटा देना है, देखिए इधर और इस साइड भी। अब अगर आपके पास ऐसा कोई मोती है जिसमें जिसका छेद बहुत छोटा है तो आप ऐसे कीजिएगा, डबल जो एंकर का हम धागा लेंगे उसमें ये हम सुई धागा ऐसे पिरो लेंगे और ये फिर सुई से इंसर्ट कर लेंगे। देखिए ये वाला ना इसका छेद बहुत छोटा है तो इसको थोड़ा सा ही मुश्किल से जा रहा है, लेकिन ये चला जाएगा। फिर ऐसे हमने पिरो दिया। आपके पास जो भी मोती अवेलेबल हो आप वो डाल दीजिए, बस खाली मोती डाल के छोटी छोटी बूटियाँ चिपका देंगे तो आपकी इतनी सुंदर राखी तैयार हो जाएगी। देखिए ये थोड़ा सा मुश्किल से जाएगा। और दोनों तरफ के जो मोती है ना वो एक ही साथ पिरो लीजिएगा, मतलब आपको दोनों एंड पे अलग अलग मत पिरोइएगा, ऐसे करके फिर पिरो लीजिएगा और फिर ये चिपका दीजिएगा। तो देखिए ऐसे मैंने सब में अलग अलग तरह के जो भी मेरे पास मोती अवेलेबल थे वैसे बना लिया है। किसी में मैंने नाल का धागा चिपकाया है, किसी में रेड, किसी में मोली है, किसी में डोरी है। डोरी जिसमें चिपकाई है उसके एंड में मैंने ये इस तरह के टैसल भी लगा दिए हैं। ये मैंने मोली का ब्रेड बनाया था, मोली यानी कलावा, और इसमें मैंने ज़्यादा कुछ नहीं लगाया क्योंकि बड़ा बूटी है ऑलरेडी। अब ये देखिए पहना हुआ लुक कितना सुंदर आ रहा है। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.